और ये देखिए, वो कहते हैं ना कि देने वाला जब भी देता देता छप्पर फाड़ के। ये देखिए आठ बैग हैं ये दूध के। मैं यूजुअली चार लेकर आती हूँ। एक्चुअली क्या हुआ, पिछले दो दिन से बच्चों लोग की छुट्टी थी तो दूध नहीं आ रहा था, तो मैंने कल शर्मा जी को बोल दिया शाम में कि दूध नहीं है। मैं आते हुए एज़ यूजुअल दूध लेकर आई हूँ। मेरे हस्बैंड को पता नहीं था कि मैं दूध लेकर आ गई, क्योंकि वो दूध लाते नहीं हैं। उनको अगर मैं कहूँ तो ही वो दूध लाते हैं, वो यूजुअली दूध नहीं लाते हैं, तो उनको पता नहीं था। और वो भी क्योंकि मैंने उनसे कल कहा था कि दूध नहीं है, तो वो भी दूध लेकर आ गए हैं। अब इतने सारे हो गए हैं तो ये सारा तो दूध मुझे नहीं चाहिए। इनमें से चार को मैं वापस फ्रिज में रख दूंगी और बस चार ही अभी उबालूंगी।
Hello everyone, good evening, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे और खुशहाल होंगे। तो बस दूध बॉईल करने रख दिया है मैंने और साथ साथ बन रही है चाय भी।
और आज मैं बनाने वाली हूँ मूंग की दाल का हलवा। इसके लिए मैं मूंग की दाल को अभी सोक कर दूंगी। मूंग की दाल की हलवा के लिए ऐसा वाला जो दाल होता है वो चाहिए होता है, छिलके वाला नहीं। आप चाहें तो छिलके वाला ले लीजिए, पर उसको फिर धो धो कर आप कई बार धोने के बाद उसके छिलके निकाल लीजिए। तो मूंग की दाल, एक मिनट, मूंग की दाल के हलवे में बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स लगते हैं, तभी एक परफेक्ट मूंग की दाल का हलवा बनता है। तो वो सभी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। शुरुआत करते हैं मेजरमेंट से। तो मूंग की दाल के हलवे में मेजरमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने यहाँ पे हाफ कप लिया है। आप चाहें तो घर की किसी भी कप या कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास ऐसा कोई कटोरी है, आपको ज़्यादा हलवा बनाना है तो बड़ा कटोरी लीजिए, छोटा आ, मतलब कम हलवा बनाना है तो छोटा कटोरी लीजिए। तो फॉर एग्जांपल इस कटोरी से आप मेजर कर रहे हैं तो फिर सभी चीज़ें इसी कटोरी से मेजर कीजिएगा। मैं मेजरिंग कप का इस्तेमाल कर रही हूँ। हाफ कप मैंने दाल लिया है। इसी के प्रोपोर्शन में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगी, तो आप उस हिसाब से आ, जो क्वांटिटी है उसको इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। सबसे पहले मूंग की दाल बिना छिलके वाली, इसको सोक करना है। कुछ लोग बोलते हैं चार घंटे छः घंटे सोक करना है, पर इसको तब तक सोक करना है जब आप इसको लेकर ऐसे तोड़ेंगे ना, ऐसे सोक होने के बाद तोड़ें तो ये टूट जाए, इतना सोक करना है। एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा, जितना भी इसको वक्त लगता है, चार घंटे भी लग सकते हैं। तो बस मैं इसे सोक कर दूंगी। और आप में से बहुत लोग मुझे पूछते हैं कौन सा चाय का पत्ती मैं इस्तेमाल करती हूँ, तो ये टाटा टी गोल्ड है। बहुत लोगों को मैंने कमेंट्स में रिप्लाई किया है, बट स्टिल मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस बार बार आते रहते हैं।
तो अभी मैं बनाने वाली हूँ सैंडविचेस, और sandwich बहुत ही इजी पीजी रेसिपी होती है, बहुत जल्दी से बन जाते हैं और बच्चों को तो खासकर बहुत पसंद आते हैं। आप चाहें तो उनके lunchbox में सैंडविचेस दे सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिया है स्प्रिंग अनियन, इसको थोड़ा फाइनली मैं आ, काट ले रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह पर जो नॉर्मल प्याज होता है वो आप ले सकते हो। और ये सैंडविचेस इतनी जल्दी बन जाते हैं कि आप सुबह में भी अगर बनाना चाहें तो बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक भावनगरी मिर्ची जो तीखी नहीं होती वो ले लिया है। थोड़ा सा पनीर था मेरे पास तो इसको भी मैं काट ले रही हूँ स्लाइसेस में, और थोड़ा सा हरा धनिया। बाकी आ, मैं बेस रखने वाली हूँ आलू का। तो आलू के जब आप सैंडविचेस बनाते हो ना तो उसमें बहुत स्कोप होता है, आप क्या क्या चीज़ें मिलाना चाहें। मसाले भी आप अपनी मर्ज़ी के डाल सकते हैं और सब्जियां भी, तो आपके बच्चे जो पसंद करते हों वो सब्जियां आप डाल सकते हैं। तो अभी वक्त है कि मैं जो पनीर है इसको मैरिनेट कर लूँ। मैंने पनीर के स्लाइसेस के ऊपर मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, नमक और नींबू का रस डाला है। तो इनको मैं ग्रिल करूँगी sandwich में डालने के लिए। आप चाहें तो ऐसे ही इन्हें ग्रिल करके खा सकते हैं। आ, मोटा सा चंक आप ग्रिल कर दीजिए और उसके क्यूब काट लीजिए, या फिर क्यूब काट के फिर ग्रिल कर लीजिए। तो थोड़ा सा नींबू का रस मैंने अभी मिला दिया और इसको बस हाथों से मैं थोड़ा थोड़ा रब कर लूँगी। और इसको एज सच बहुत देर मैरिनेट करके रखने की ज़रूरत नहीं है। आप जब तक दूसरा थोड़ा कोई काम करोगे पाँच दस मिनट इतना ही काफ़ी है। बाकी आप इसे ज़्यादा मैरिनेट कर पाएँ तो वो बेहतर ही है, लेकिन एज सच ज़रूरत नहीं होती है। तो बस मैं एक ग्रिल पैन में अब इन पनीर के स्लाइसेस को ग्रिल करूँगी। और ये ग्रिल पैन में मैंने थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाला है। मस्टर्ड ऑयल ग्रिल करने के लिए बहुत अच्छा रहता है, टेस्ट भी अच्छा आता है और उससे ना इफ़ेक्ट, स्मोकी इफ़ेक्ट जो आता है ना वो भी बहुत अच्छा आता है। तो ये पनीर ग्रिल होते रहेंगे तब तक मैं दूसरी कढ़ाई में स्टफिंग की तैयारी कर रही हूँ। बहुत थोड़ा मैंने ऑयल लिया है और इसमें मैंने जो स्प्रिंग अनियन मैंने चॉप की थी वो डाला है। इसको बहुत ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत होती नहीं है, इसलिए मैं अब ऐड कर रही हूँ इसमें वेजिटेबल्स। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न कॉर्न और फ्रोज़न मटर लिए हैं। आप आपकी मर्ज़ी की vegetables like carrots, beans, broccoli ले सकते हैं। थोड़े से रूटीन के मसाले मैं इसमें डालूंगी, हल्दी मिर्ची और धनिया का पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे सीजनिंग डाल सकते हैं, जैसे कि oregano, pizza seasoning, chilli flakes. आप वो डायमेंशन भी दे सकते हो इस स्टफिंग को, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो मैं पांच sandwich बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने चार आलू ले लिए थे। मेरा जो ब्रेड है ना sandwich बनाने के लिए वो बड़ा वाला है, इसलिए इतने आलू लगेंगे।
आलू मैंने उबाल लिए थे, इन्हें हाथों से ही मैश करके मैंने कढ़ाई में डाला है और इसको अभी थोड़ा अच्छे से मिक्स करना है। सैंडविचेस में मोटे चंक्स अच्छे नहीं लगते, तो आप इसको थोड़ा सा अच्छे से you know piece लीजिए आलू को, तो आपका जो स्टफिंग है वो अच्छा बनेगा और sandwich आपके टूटेंगे नहीं जब आप लेयर करेंगे। तो मैं इसमें इसको फिनिश करने के लिए डालूंगी थोड़ा सा गरम मसाला, लेकिन अगर आप वो ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स वगैरह डाल रहे हो तो डालिएगा पीरी पीरी, वो बहुत अच्छा टेस्ट देता है। थोड़ा सा नमक डाला है मैंने स्वाद के हिसाब से और आधा नींबू मैंने पनीर में लगा दिया था मैरिनेट करने के लिए, बचा हुआ आधा नींबू मैं आलू में डाल रही हूँ। आप चाहें तो नींबू की जगह आमचूर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और बस थोड़ा सा भून ले इस स्टफिंग को, ये बिल्कुल भी वाटरी नहीं होनी चाहिए, अच्छी ड्राई होनी चाहिए। थोड़ा भून लीजिए और ये बस ये तैयार है, इसमें और कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली इसमें थोड़ा सा हरा धनिया मैं ऐड करूँगी एंड we are done. और सैंडविचेस में इसको भरने से पहले मेक श्योर ये रूम टेम्परेचर आ जाए। और बस सब्ज़ी हो गई है तैयार। और इधर देखिए पनीर भी अच्छे से ग्रिल हो गया है। ये जो ग्रिल पैन है मेरा ये मायर का है। इसको ख़रीदने के लिए बाइंग लिंक और एक ख़ास डिस्काउंट कोड आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप चेक कर सकते हैं। बस ये पनीर रेडी हो गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं और इन सभी सैंडविचेस को असेंबल करेंगे। यूँ तो आप sandwich sandwich मेकर में बना सकते हो, जो ग्रिल पैन था उसमें भी बन सकता है, नॉर्मल तवा पे भी बन सकता है, और एक गैस वाला भी आता है sandwich मेकर, उस पर तो बहुत ही अच्छा बनता है। पर मेरे पास वो गैस वाला sandwich मेकर नहीं है, इसलिए मैं ये जो इलेक्ट्रिक sandwich मेकर आते हैं उसमें बना रही हूँ। तो sandwich बनाने के लिए एक स्लाइस लीजिए, उस पर लगाइए हरी वाली चटनी और इसके बाद जो स्टफिंग आपने बनाई है उसकी एक लेयर कर दीजिए। ये लेयर आपको मोटी चाहिए या पतली चाहिए, ये टोटली आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो पतला ही रखिएगा, वो ज़्यादा सब्जी वाला पसंद नहीं करते। इसके बाद एक पनीर का स्लाइस मैंने इसके ऊपर रख दिया है। आपके पास ज़्यादा पनीर होना, मेरे पास तो इतना ही था तो इससे पाँच ही स्लाइसेस बने। ज़्यादा हो तो आप दो चार स्लाइसेस भी रख सकते हो, आपकी चॉइस है। और इसके बाद दूसरा स्लाइस रख दीजिए sandwich के ऊपर और बिल्कुल ऊपर वाली तह पे आप बटर लगाइए। इसको फ्लिप करके sandwich बनने के लिए रखिए और इधर वाला जो बेस है इसके ऊपर भी बटर लगा दीजिए। आप चाहें तो sandwich के अंदर भी बटर लगा सकते हो, लेकिन इस तरह ऊपर लगाने से अच्छा ग्रिल इफेक्ट आता है सैंडविचेस को। तो ये तो था एक स्टाइल sandwich बनाने का। बिल्कुल सेम स्टफिंग से आप दूसरे स्टाइल का sandwich भी बना सकते हो। आ, बिल्कुल पहले की तरह एक स्लाइस लीजिए और उसके ऊपर वापस आप जो हरी वाली चटनी है वो स्प्रेड कर दीजिए और इसके ऊपर हम लोग लगाएंगे फिर से वही आलू की स्टफिंग। लेकिन यहाँ पे चेंज ये है कि जो दूसरी वाली स्लाइस पहले हम लोगों ने ऐसे ही इस्तेमाल की थी, ऐसे ही sandwich में लगा दी थी, आप इसके ऊपर लगा सकते हैं टमाटो केचप। बच्चे लोगों को टमाटो केचप का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और ये आपके sandwich को एक स्वीट टिंट देता है। तो बच्चों को ऐसे टेस्ट जो खट्टे मीठे होते हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं। तो बेबीज़ के लिए आप इस तरह से बना सकते हो। बड़े लोग को उतना पसंद नहीं आता केचप का टेस्ट, तो आप आपके हिसाब से इसका देख सकते हैं। बस असेंबल करने का वही तरीका है। फिर से एक पनीर का स्लाइस मैंने लगा दिया है और केचप वाला ब्रेड लगाया है। इसके टॉप पे मैं फिर से लगा रही हूँ बटर। जैसे मैंने कहा आप बटर अंदर भी लगा सकते हो, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है, आपको ज़्यादा बटर ही चाहिए, कम बटर ही चाहिए। और इधर ये sandwich तैयार हो गया है। मेरा ये sandwich मेकर एक तरफ से ज़्यादा कुक करता है, इसलिए मैं इसे फ्लिप करके भी थोड़ी देर और पका लूँगी। अदरवाइज़ यूजुअली sandwich मेकर में यूनिफॉर्म कुक होता है, पर then आप देख सकते हैं एक तरफ से ये थोड़ा वाइट ही है, इसलिए इसे और एक मिनट में, इनफैक्ट थर्टी सेकेंड दूसरी तरफ से भी पका लूँगी। और sandwich हो गया है रेडी। बस मैं आपको काट के दिखाती हूँ कितना अच्छा लग रहा है ये अंदर से। और सैंडविचेस बहुत अच्छे लगते हैं। sandwich दो तरह के होते हैं, एक तो इस तरह जो आप ग्रिल करके बनाते हो और एक नॉर्मल sandwich जिसमें आप चीज़ें लाइन कर देते हैं पर उसे ग्रिल नहीं करते। तो उससे कहीं ज़्यादा ये ग्रिल वाले हैं ना, बहुत पसंद आते हैं मुझे भी और मेरी फैमिली को भी। तो बस जो दूसरा अभी हमने sandwich असेंबल किया था इसको भी बटर लगा के सेकने रख दीजिए। और अभी चलते हैं तीसरे स्टाइल की तरफ। तो तीसरे स्टाइल के लिए भी वही एक sandwich ब्रेड लीजिए, स्लाइस के ऊपर आपको लगाना है एक तरफ हरी चटनी और एक तरफ केचप। सेम स्टफिंग वाली लेयर लगा दीजिए। और इसके बाद यहाँ ट्विस्ट ये है कि आप इसमें चीज़ डाल सकते हैं। बच्चे लोग को चीज़ भी बहुत पसंद आता है। जो नॉर्मल अमूल चीज़ आता है, प्रोसेस चीज़ क्यूब्स वाला, बहुत इजीली हर जगह मिल जाता है, आप वो भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे मोज़रेला डाला है। और चीज़ की एक अच्छी सी लेयर लगा दीजिए। मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि किसी भी चीज़ के ऊपर ये चीज़ उन्हें डाल के दे दीजिए, वो इतने प्यार से अपना टिफ़िन खाली करते हैं। चीज़ वाले पराठे भी इसलिए नए इन्वेंट हुए हैं। बहुत सारी मॉमीज़ अपने बच्चों को बहलाती हैं सब्ज़ी वाले पराठे में ही चीज़ डाल के या पराठे को चीज़ वाला ही पराठा बना के, because बच्चे नहीं खाएंगे तो मम्मियों को ट्रिक ढूंढने ही पड़ते हैं। तो ये वाला जो sandwich है ना चीज़ वाला, ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। मेरे बच्चे पूछ रहे थे मम्मा कौन सा स्लाइस है चीज़ वाला, वो वाला हमको खाना है, पापा को मत दो। <laughs> तो देखिए ये ग्रिल होने के बाद कितना अच्छा लग रहा है। आप जितना ज़्यादा चीज़ डालेंगे ये उतना ही चीज़ी बनेगा। और बस इसी तरह से मैं सारे सैंडविचेस बना लूँगी। और आप चाहें तो इसमें बटर की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए ये है चीज़ी sandwich. और आप ज़्यादा चीज़ डालोगे ना तो और भी अच्छे इसमें तार खींचेंगे मोज़रेला चीज़ के। तो अगर आपके पास बटर नहीं है तो इस तरह शुद्ध घी से भी आप इसको सेक सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
और बस ऐसे मैंने सारे जो सैंडविचेज़ हैं वो बना लिए हैं। इसके बाद sandwich मेकर, इसको क्लीन करके रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके घर में नियम से सैंडविचेस बनते हैं तब तो ओके है, लेकिन अगर मेरी तरह आप उतना फ्रीक्वेंटली सैंडविचेस नहीं बनाते हो, मेक श्योर आप इसे फिर क्लीन करके रखें। और क्लीन करने के लिए टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिए, थोड़ा वेट करके टिश्यू पेपर, तो ये थोड़ा आसानी से साफ़ हो जाता है। लेकिन अगर आप इसे छोड़ देंगे तो बाद में जो तेल वगैरह आपने इसमें इस्तेमाल किया है ना, तेल से मेरा मतलब है फ़ैट, हमने बटर और घी यूज़ किया था, तो वो है ना जम जाता है और फिर आपका sandwich मेकर गंदा भी हो जाता है, उस पर गंदगी की एक लेयर भी चढ़ने लगती है और स्मेल करता है वो अलग। इसलिए मुश्किल से एक दो मिनट लगती हैं, जो भी यहाँ वहाँ फंस गए हैं पार्टिकल्स वो सब साफ़ कर लीजिए, ईज़िली क्लीन हो जाता है। और इसके बाद मैंने पूछा क्या चाय पीना चाहेंगे शर्मा जी, उन्होंने मना कर दिया कि मैंने चाय नहीं पीना है आज, lassi बना दो अगर दही है तो। दही मेरे पास था इसलिए मैं lassi बनाने लगी हूँ। और ये वाला lassi आप ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा, मेरे घर में एकदम सुपर हिट है। तो एक ब्लेंडिंग जार में मैंने लिया है कंडेंस्ड मिल्क, थोड़ा सा दूध, और क्योंकि कंडेंस्ड मिल्क स्वीट होता है तो आपने कितना दही लेना है उसके हिसाब से चीनी ले लीजिए। मैंने यहाँ पे तीन चम्मच पाउडर चीनी ली है, क्योंकि lassi बनाने का ऑर्डर आया था तो फिर मैंने चीनी को अभी अभी पाउडर किया था, मेरे पास पाउडर नहीं थी। और थोड़ा सा इलायची का पाउडर। अब इसको अच्छी तरह से आपको फेंट लेना है, क्योंकि कंडेंस मिल्क नीचे नीचे बैठ जाता है ना, अच्छी तरह से फेंट लें। अगर आप दही मिला के फेंटेंगे तो हो सकता है इतना ज़्यादा फेंटने से दही का जो मक्खन है वो अलग हो जाए। तो उधर वो मिक्सचर तैयार हो चुका है। इधर दही जितना मैंने नहीं लेना है उतना मैं दूसरे साफ़ बर्तन में डाल के फ्रिज में रख दूंगी और बाकी मैं डाल दूंगी lassi बनाने के लिए। और मुझे बहुत लोग पूछते हैं दही बनाने का तरीका तो डियर मैंने एक वीडियो में शेयर किया है। आप रेगुलरली व्लॉग देखेंगे तो आप सभी के क्वेश्चंस को मैं आंसर करती रहती हूँ। बहरहाल ये जो है दही, अब इसको मैं ढक्कन लगा के फेंट लूँगी। और दही डालने के बाद ज़्यादा नहीं फेंटना चाहिए, वरना वही प्रॉब्लम, आपकी दही एक तो मतलब आपकी जो lassi है एक तो वो पतली हो जाएगी ज़्यादा अगर आप फेंटेंगे, दूसरा चांसेस हो सकते हैं कि उसमें से बटर छूट जाए। तो यहाँ देखिए कितनी गाढ़ी lassi तैयार हुई है और इसका स्वाद भी बहुत अच्छा होता है। आप ट्राई करेंगे तब आप जानेंगे, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है ये। तो बस यहीं तक की थी मेरी आज की video. Thank you so much guys for watching. जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना रखिए ढेर सारा ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त। Bye bye.